हेलो बच्चों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो आपके समक्ष टॉपिक प्रस्तुत हुआ है, कई मानने में काफ़ी महत्वपूर्ण है हर एक एग्जाम व्यू से, ठीक है। इसमें हम हर एक बात पे विस्तार पर चर्चा करेंगे और वो सारे जो है पहलू पर विचार करेंगे जो अब तक अछूता था। तो चलिए देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है
कि लिंग गुणसूत्र क्या है और गुणसूत्रों के प्रकार क्या है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है। यहाँ पर अगर हम बात करते हैं लिंग गुणसूत्र की, तो कहते हैं लिंग गुणसूत्र जो होता है किसी भी व्यक्ति में लिंग निर्धारण के लिए महत्वपूर्ण होता है और ये जनरली पुरुषों में ही होता है। कहते हैं कि पुरुषों में गुणसूत्र जो पाया जाता है वो काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। कहते हैं जो क्रोमोसोम किसी व्यक्ति में लिंग के निर्धारण के लिए जिम्मेदार होता है उसे sex chromosome कहते हैं। तो आप समझ गए होंगे कि sex chromosome क्या होता है कि जो क्रोमोसोम किसी व्यक्ति में लिंग को निर्धारण करता है उसे हम sex chromosome कहते हैं। लिंग गुणसूत्र दो प्रकार के होते हैं, एक होता है एक्स गुणसूत्र, एक होता है वाई गुणसूत्र। तो आप समझ गए होंगे एक्स गुणसूत्र और वाई गुणसूत्र। कहते हैं पुरुषों में एक एक्स गुणसूत्र होता है और दूसरा वाई गुणसूत्र होता है। वहीं अगर हम महिलाओं की बात करें तो महिलाएं जो है एक्स गुण दोनों जो है उनका गुणसूत्र एक्स गुणसूत्र होते हैं। तो यहाँ पर लड़का होना या लड़की होना सारे की सारी बातों जो है पुरुषों पर डिपेंड करता है, क्योंकि यहाँ पर जो है वाई क्रोमोसोम पुरुषों के होते हैं वो लड़के के लिए जिम्मेवार होता है और पुरुषों के जो एक्स क्रोमोसोम होता है वो लड़कियों के लिए जिम्मेवार होता है। तो देखा जाए यहाँ पर जो है पुरुष जो है गुणसूत्रों को निर्धारित करती हैं। यहाँ महिलाओं में से सिर्फ एक्स एक्स क्रोमोसोम ही जो है मिलता है। आगे अगर हम बात करें गुणसूत्रों के प्रकार यानी सेंट्रोमियर, तो काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है। तो यहाँ देखा जाए सेंट्रोमियर्स की बात करें तो काफ़ी महत्व रखता है। कहते हैं पहला जो हमारे समक्ष आया है वो है मेटासेंट्रिक। मेटासेंट्रिक जो होती है ये काफ़ी महत्वपूर्ण होती है और यह एक गुणसूत्र है जिसमें मध्य के पास सेंट्रोमियर होता है और दोनों जो है वर्ण क्रम सामान्य लंबाई की होती हैं, यानी मेटासेंट्रिक जो होती है सेंटर में पाया जाता है और ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है। वहीं दूसरी तरफ अगर हम बात करें उप मेटासेंट्रिक की तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है।
जो उप मेटासेंट्रिक होती है, यहाँ सेंट्रोमियर का छोर से दूसरे छोर से थोड़ा करीब स्थित होता है और इस प्रकार एक रंगीन दूसरे की तुलना में थोड़ा लंबा जरूर होता है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर हम तीसरी की बात करें एक्रोसेंट्रिक, एक्रोसेंट्रिक भी अपना महत्वपूर्ण योगदान देता है। कहते हैं यहाँ गुणसूत्र, गुणसूत्रों के एक छोर के पास स्थित होता है और इस प्रकार एक वर्ण बहुत लंबा है जबकि दूसरा बहुत छोटा होता है। एक लंबा होगा, दूसरा छोटा होगा। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। इवन देखें हम टेलोसेंट्रिक फेस, तो कहते हैं टेलोसेंट्रिक में ये सेंट्रोमियर गुणसूत्र के सिरे पर स्थित होता है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर गुणसूत्रों की जो है चार यहाँ पर रूल बताई गई है। अब, अब डायग्राम भी हम देखेंगे तो ये काफ़ी क्लैरिटी आएगी कि आखिर गुणसूत्र हम कहते किसे हैं और ये सेंट्रोमियर की जो हम बात कर रहे हैं आखिर सेंट्रोमियर होता कैसे है। आपने एक्स ग्रुप क्रोमोसोम देखा है, उनको ही जो है डिफरेंट डिफरेंट पार्टों में जो है इसको बताया गया है। चलिए इस बात को आपको और क्लैरिटी के साथ बताएं। ये जो डायग्राम आपको दिख रहा होगा यही गुणसूत्र जो एक्स क्रोमोसोम है आपको नजर आ रहा होगा। अब इसके सेंटर में जो आपको दो गोले दिख रहे हैं उसको हम सेंट्रोमियर्स मेयर कहते हैं, जो काफ़ी महत्वपूर्ण है। यहाँ पर इन गुणसूत्रों की जो संख्या ऑटोमेटिक अपने आप में बढ़ती है। पहले अगर आप देखोगे टेलोसेंट्रिक्स जो है इसमें बिल्कुल ही ऊपर आपको नज़र कुछ भी नहीं आएगा जहाँ सेंट्रोमियर दर्शाया गया है। अगर हम आगे जैसे ही बढ़ते हैं एक्रोसेंट्रोमेट्रिक्स में, तो यहाँ पर देखिएगा कि ऊपर जो सेंट्रोमियर्स है उसके आगे जो है गुणसूत्रों की संख्या बढ़ने लग गई है। अगर तीसरा में अगर आप देखोगे तो सब मेटासेंट्रिक्स में कहते हैं, सब मेटासेंट्रिक्स में जो है जो हमारा सेंट्रोमियर्स है, जो दो गोले दिख रहे होंगे उसे सेंट्रोमियर्स कहते हैं। उसमें देखिए आगे कितनी जो है क्रोमोसोम गुणसूत्रों की संख्या बढ़ रही है, गुणसूत्र कैसे आगे बढ़ता जा रहा है। और एट लीस्ट जब आप मेटासेंट्रिक में आइएगा तो मेटासेंट्रिक में जो है गुणसूत्र बिल्कुल ही कन्वर्ट हो जाती है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। उसके जो बना हुआ ऊपर का सिरा होता है उसे हम पी आर्म्स के नाम से जानते हैं, और जो निचला सिरा होता है जो बनता है उसे क्यू आर्म्स कहते हैं। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर क्रोमोसोम के अंतर्गत ये क्वेश्चन आता है और एग्जाम व्यू से ये महत्व भी रखता है। इसको अच्छे से समझना है, करना है और विचार करना है, ठीक है। अगर आपको ये क्वेश्चन समझ में आया, अच्छा लगा, अगर दिल से Tripan study centre की मदद करने की विश्वास रखते हो तो जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करना है। और शेयर करने के लिए कुछ नहीं करना है, यूट्यूब से लिंक को कॉपी करना है और व्हाट्सएप स्टेटस पर लगा देना है। जो बच्चे आपके कॉन्टैक्ट में होंगे देखेंगे, समझेंगे, नहीं अच्छा लगेगा लीव कर जाएंगे, लेकिन आपने अपना कार्य किया, Tripan study centre ने अपना कार्य किया, यही बहुत बड़ी बात है, ठीक है दोस्तों। अगर पहली बार मेरे चैनल पे आए हो, पहली बार वीडियो देख रहे हो, समझ में आ रहा है, अच्छा लग रहा है और चाहते हो कि समय समय पे आपको वीडियो प्राप्त होता रहे, तो जनरल सी बात है, सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब कीजिएगा तभी जो है आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा। सब्सक्राइब करके नहीं रखिएगा तो नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा। और आपको पता है कि Tripan Study Centre हर समय आप लोगों के लिए ही अग्रसर है और यहाँ पर एट्थ से लेकर एम ए तक के बच्चों के लिए सारे वीडियो उपलब्ध हैं। कहते हैं दसवीं के बाद ग्यारहवीं में भी Tripan Study Centre ही रहेगा, बारहवीं में भी Tripan Study Centre रहेगा, कहते हैं बीए में भी Tripan Study Centre रहेगा सभी सब्जेक्टों के साथ, और एमए में भी। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण आपके लिए चैनल है, इसलिए सोचिए नहीं, विचार न कीजिए, अभी Tripan Study Centre को सब्सक्राइब करके अपने मोबाइल में सेव कीजिए।